तो गैस 2020 के स्टार्टिंग साही जो 64 Megapixel वाला सेंसर है वो काफी ज्याद है मेजर ट्रेंड मेरा है सारे स्मार्टफोन के अंदर आपको 15000 के अंदर देखने को मिला है लेकिन भाई इसमें से आप बहुत जादे कन्फिज हो कि आखिर हम कौन सा स्मार्टफोन लें स्मार्टफोन के स्मार्टफोन का कामरा है तो बैक साइड में अमेजिंग फोटोस क्वालिटी है फ्रन्ट साइड में आपको सेल्फी के बात करूँ तो कमाल की सेल्फी निकालते कर देता है इस प्राइज के अंदर बात करेगर इस स्मार्टफोन के दूसरे हैटिंग पॉइंट की वह इसकी मॉंस्टर बैटरी 6000 mAh की लंबी बैटरी मिल जाती है साथ में 15W का एक Fast Charger भी मिल जाता है Display 6.4 इंचेस की Full HD Plus वाली AMOLED स्क्रीन मिल जाती है Courtney Gorilla Glass की production मिल जाती है और क्या चाहिए आपको एक स्मार्टफोन से आगे बढ़ते हैं बात करते हैं अपने लिस्ट के चौथे नंबर वेले स्मार्टफोन की भाई वो है Realme XT अब चौथे नंबर पर क्या हो क्यों कि यहां पर आपको Quad Camera Setup बैक में मिलता है 64 Plus 8 Plus 2 Plus 2 Megapixel का Front में 16 Megapixel का एक Selfie Shooter मिलता है कमाल का Image Quality आपको देखने को मिलता है वीडियो के लिए काफी कमाल का स्मार्टफोन है अगर हम बात करें प्रोसेसर के बारे में Qualcomm Snapdragon 612 का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि I think Exxonos के 6911 से काफी ज्यादे बढ़ रहा है भी या आगे बढ़ते हों बात करते हैं अपने तीसरे नमर वाले स्मार्टफोन से और इस स्मार्टफोन को मैंने तीसरे नमर पर क्यों रखा है अभी आपको पता चल जाएगा 64 Megapixel प्लस 8 Megapixel प्लस 2 Megapixel का back side में amazing camera setup हो जाता है बाति के बारे में 4500 यानी 4500 यानी 4500 इंच की लंबी बैटिंग के साथ आता है बॉक्स के अंदर 18 वाट का फास्ट चार्जर प्रोवाइट कराएगा है बट यह स्मार्टफोन है कमाल के 27 वाट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है तो मार्केट से लिए कि आप और जादे फास्ट स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हो और इस स्मार्टफोन का बेस वेरियंट आ जाता है सिक्सटी वेरियंट के साथ जो कि आपको तेरह जार नौसों नीनाट पर यानी पंदरह जार से बहुत ही कंप्रेज के अंदर देखने को मिल जाती है वर्ते पने लिस्ट में दूसरे नमर वाले स्मार्टफोन से भाई वो है रियल्मी के तरप से आने वाला रियल्मी का एक इसके अंदर आप गेमिंग कमाल की कर सकते हूं 6.4 इंचेस की सूपर एमुलेट डिस्प्ले भाई यहां पर आपको सूपर एमुलेट डिस्प्ले मिलती है और यह जो स्मार्टफोन है फुल एस्टी प्लस सपोर्ट के साथ आता है साथ में गोरिला क्लास 5 की प्रोटेक्श 16,900 इन भी यानी 17,000 के अंदर मतब थोड़ा सा यहां पर प्राइस ज्यादा है बात करते है नंबर वन स्मार्टफोन की जो की नंबर वन वाकई में नंबर वन स्मार्टफोन है कैमरा को लेकर प्रफॉर्मेंस को लेकर बैटरी को लेकर वो है पोको का X2 अब आप बोलोगे के यार रियल्मी X2 को आपने क्यों नहीं पहले नंबर पर रखा बताता हूं क्यों पोको X2 के अंदर आपको क्वार्ड केमरा से मिलता है 64 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिक्सल का फ्रंट में 20 मेगापिक्सल का सेल्फी सूटर मिलता है क्वालकम स्टेब डिगन 730 जीगा प भली 120 हर्ट रिफ्रेस रेट देखने को न मिलती हो बट एमलेट डिस्प्ले तो कलर्स वगरा काफी जादे अच्छ होंगे बट गाइस रिक्स्टू के अंदर जो डिस्प्ले प्रफॉर्मेस देखने को मिलेगी वह काफी जादे स्मूथ होगी इसलिए मैंने इसको फर्स नमर पर रखा वाइस भी यह स्मार्टफोन काफी अच्छ है गेमर्स के लिए स्मार्टफोन काफी जादे अच्छ है क्योंकि स्मूथ एक्स्प्रेंस के लिए डिस्प्ले काफी कमाल का है हाप आपको देखने को मिल जाता है 4500 mAh की लंबी बैटे के साथ 27W का फास चाज़ा के साथ इस स्मार्टफोन आता है और इस स्मार्टफोन का बेस वेरियंट 6GB 64GB आपको 59992 16000 के अंदर आप आराम से बाई कर सकते हो तो तो बस यही थी मेरो टॉप 5 बेस्ट कामरा स्मार्टफोन जो कि आपको 15000 के अंदर द मिलते एक ने वीडियो को साथ तब तक के लिए जैहिन बंदे मात्रा